कुछ बताने की जरूरत नहीं, आप सीधा फोटो देख के समझ सकते हैं। अगर ऐसा आपका फसल दिखता है, एक दो पत्ती दिखने लग जाए तो आप समझिए कि डाउनी लग गया है और ये पूरा धीरे धीरे पूरे खेत में फैल जाएगा। तो ये तो डाउनी मिल्ड्यू। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में आपको लाइव दिखाऊंगा कि खीरा फसल में जो डाउनी मिल्ड्यू का रोग लगता है, कैसा उसका सिम्टम है, क्या लक्षण है और उसको नियंत्रण कैसे कर सकते हैं, कौन सा दवा इसके लिए सबसे परफेक्ट है। सबसे पहले वीडियो शुरू करने से आपको दिखा था, देखिए इस ओर ये डाउनी मिल्ड्यू लगा हुआ है, ठीक, और इस ओर लगा था, हम इसको कंट्रोल कर चुके हैं, कंट्रोल हो गया है, पौधा लगभग लगभग पूरा हरा भरा है। थोड़ा नज़दीक से दिखाइएगा, देखिए ऊपर पूरा हरा भरा हुआ है, नीचे एक दो जगह थोड़ा सा बचा है। तो पुराना पत्ती इसीलिए पुराना पत्ती इसीलिए डैमेज रहेगा, लेकिन जो नया पत्ती निकल रहा है देखिए हरा भरा है। तो मतलब देख के समझ सकते हैं कि अच्छा रिजल्ट है, दवा काम भी किया है। साथ ही साथ सबसे महत्वपूर्ण इसमें बात यह है कि डाउनी मिल्ड्यू आखिर आपके फसल में, खीरा फसल में लगता क्यों है, इसका हमने प्रायोगिक करके प्रैक्टिकल हमने देखा है कि गलती से खाद चलाए थे, उस खाद के चलाने के कारण ही डाउनी मिल्ड्यू लगा था। और किस मौसम में लगता है ये भी सबसे महत्वपूर्ण है। और इसका नियंत्रण हम किस दवा से कर सकते हैं, दो दवा में लिया हूँ, दोनों में से आप किसी एक दवा का इस्तेमाल करके इसका नियंत्रण कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले तो मैं आपको दिखाऊंगा इसका लक्षण क्या है। तो आइए देखिए, इस तरह का जब आप देखेंगे ना पत्ती में, देखिए सीधी सिंपल सी बात है, कुछ बताने की जरूरत नहीं, आप सीधा फोटो देख के समझ सकते हैं। अगर ऐसा आपका फसल दिखता है, एक दो पत्ती दिखने लग जाए तो आप समझिए कि डाउनी लग गया है और ये पूरा धीरे धीरे पूरे खेत में फैल जाएगा। तो ये तो डाउनी मिल्ड्यू का सिम्टम हो गया, लक्षण हो गया, ठीक। अब बात आता है कि लगता क्यों है। देखिए हमारे पास प्लाट ये चौथा हो गया, फिर तीसरा हो गया, आगे दूसरा, फिर पहला। तो इसमें हमने क्या किया था, इसमें और ये सामने वाले में यूरिया चला दिए थे दो बार, ड्रिप के द्वारा यूरिया चलाए थे, वो भी भरपूर मात्रा में पाँच के जी चला दिए थे, अगला में तीन के जी चलाए थे। तो यूरिया चलाने के जस्ट तीन से चार दिन बाद एक दो जगह दिखने लगा, तो हम लोग इग्नोर कर दिए कि कोई कारण से हो सकता है, खाद ज़्यादा चल गया, कुछ भी होगा। मतलब एक या दो दिन में फिर क्या पूरा खेत में फैल गया। इसीलिए अगर थोड़ा सा भी आपको एक आध पत्ती कहीं से दिखता है तो तुरंत तत्काल इसका उपचार कीजिए, तत्काल दवा का स्प्रे कीजिए, नहीं तो पूरा फसल आपका बर्बाद हो जाएगा, आप रोते रह जाएंगे। ये तो हमारा देखिए इस साइड का फसल लगभग लगभग एक ख़त्म है, लेकिन सुधार हो रहा है। देखिए यहाँ स्प्रे कल भी किया है तो कुछ रिजल्ट देखिए इसमें नहीं लगा है। आप देखिए सामने से दिखा रहा हूँ मैं आपको, ये जो नया जहाँ यहाँ से जितना निकला है फिर ये बच गया है। मतलब उपचार तो हो सकता है, लेकिन आप कुछ दिन का आपका फसल नुकसान हो जाएगा। जो जो कम अवधि वाला जो फसल है, वैरायटी होता है, जैसे क्रिस हो गया, तो उसमें अगर एक बार लग जाता है तो फिर उसको उम्र ही खत्म हो जाता है। तो लंबे दिन का है करके इसीलिए चलो फिर से सुधार होगा। तो आइए हम अब बात करते हैं कि कौन सा दवा हम इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं और कितने मात्रा में कर सकते हैं। और सावधानी तो मैं आपको बता दिया हूँ। देखिए ठंड जैसे शुरुआत होता है, ठंड अगर ज़्यादा पड़ने लगे तो उस समय ये रोग का प्रकोप ज़्यादा हो जाता है। साथ ही साथ यूरिया बिल्कुल नहीं चलाना है। जब पौधा आपका बीस बाईस दिन का हो जाए उस समय तो यूरिया चलाना ही नहीं है, नहीं तो ये रोग आना ही आना है, निश्चित है। कई किसानों का फीडबैक भी मैं लिया हूँ, बताए हैं। अब आते हैं उपचार के बारे में। देखिए उपचार के लिए हम दो दवा है मेरे पास, एक है आपका बीएसएफ कंपनी का एक्रोबेट और ये भी बीएसएफ कंपनी का जेम्प्रो। सबसे पहले हम बात करते हैं एक्रोबेट के बारे में। देखिए ये जो एक्रोबेट है, आप इसको डब्बा को पहचान लीजिए, ये सिस्टमिक फंजीसाइड है और इसमें जो केमिकल पाया जाता है डाईमेथोमॉर्फ पचास प्रतिशत डब्ल्यू पी यू, ये वर्टेबल पाउडर पाउडर के रूप में आता है। ये जो डाईमेथोमॉर्फ है ये सिस्टमिक फंजीसाइड है और ये सिर्फ और सिर्फ क्या है, डाउनी मिल्ड्यू के लिए यूज किया जाता है। इसमें आपका रिकमेंडेशन अगर देखेंगे उसमें बताया भी गया है। देखिए डाईमेथोमॉर्फ पचास प्रतिशत घुलनशील चूर्ण एक अंतःप्रवाही तरीके से असर करने वाला फफूंदनाशक है, मतलब सिस्टमिक काम करता है, जिसे अंगूर पर लगने वाले मृदुरोगी फफूंद जिसको कि Downey Mildew बोलते हैं, उसके लिए नियंत्रण किया जाता है। तो अंगूर का पत्ता भी देखिए खीरा पत्ता के जैसे होता है, तो इसका काम इसमें भी करता है। ये आपका 100 ग्राम का पैकेट होता है, ठीक, और इसका प्राइस 800 से 900 रुपये के बीच में आपको मिल जाएगा। तो एक टंकी में आपको मतलब सीधे सीधे मान लीजिए पाँच टंकी बनेगा, एक टंकी में 20 ग्राम मिलाना है, 100 ग्राम का तो उसमें पाँच टंकी मिलेगा, तो सस्ता भी पड़ता है थोड़ा सा और इसका असर भी बहुत अच्छा है। ये मतलब मैं तो रिकमेंडेड ये करूँगा कि अगर 20-25 दिन का पौधा हो जाता है तो उस टाइम आप लगे चाहे नहीं लगे, अगर ठंडे का समय है तो इसको एक बार स्प्रे कर दीजिए, सस्ता भी पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है। मान लीजिए एक सौ बीस तीस रुपये में हो जाता है, तो आपका फसल क्या होगा, प्रिकॉशन रहेगा, मतलब अगला जो रोग लगने अगर लगेगा तो रोग नहीं लगेगा, सुरक्षित रहेगा। दूसरा जो दवा है देखिए एक दवा और है, यह भी बीएसएफ कंपनी का जम्प्रो नाम से, इसमें आपका पाया जाता है एमोटोक्रेडिडिन सत्ताईस प्रतिशत, साथ में क्या होता है प्लस डाइमेथोमॉर्फ बीस दशमलव सत्ताईस प्रतिशत एस सी। ये जो फंजीसाइड है इस, इसका भी रिकमेंडेशन में अगर देखता हूँ, देखिए लिखा हुआ कहीं पर दिखा रहा हूँ आपको, ये देखिए इसमें इसको स्पेशली ककड़ी और खीरा फसल के आने वाले Downey Mildew दिख रहा होगा, ककड़ी और खीरा फसल में आने वाले Downey Mildew, मतलब ये सिर्फ और सिर्फ ककड़ी और खीरा के लिए इसको बनाया गया है। जम्प्रो को आप ककड़ी खीरा इसमें अगर Downey Mildew लगता है तो उसके लिए इसको बनाया गया है, तो इसका रिजल्ट भी अच्छा है ये, लेकिन महंगा पड़ता है, इसीलिए बता रहा हूँ। इसमें आपका बनेगा पाँच टंकी, ये भी वही डोज है, सेम डोज है, इसे पाँच टंकी बनेगा, लेकिन ये आपको महंगा पड़ेगा, लगभग लगभग ये आपका हज़ार रुपये के आसपास ये पड़ेगा, मतलब दो ढाई सौ रुपये उससे महंगा पड़ता है। तो आप इसको भी यूज कर सकते हैं, उसको भी यूज कर सकते हैं, दोनों का रिजल्ट अच्छा है। लेकिन इसके साथ आपको एक सामान देना बहुत ही ज़रूरी होता है, जो कहे चिपकू। देखिए आप कोई भी कंपनी का चिपकू ले लीजिए जिसमें कि सिलिकॉन होता है, इसको इसके साथ मिला के पाँच एम एल आप एक टंकी में इसको मिला के इसके साथ में इसका जो डोज है मान लीजिए पाँच टंकी बनेगा, और इसको साथ में पाँच एम एल इसको मिला के एक एक टंकी में आप स्प्रे कीजिए। इससे क्या होगा, पत्ती को अच्छे से पकड़े रहेगा। जैसे इसमें लगा हुआ है तो दवा इसमें जब तक लगे रहेगा तो इससे क्या है, लड़ेगा फंगस से और फंगस को मारेगा तो जल्दी काम करेगा। क्योंकि थोड़ा महंगा भी इसलिए हम चिपकू मिला देते हैं, हमारा थोड़ा दवा का फुल यूटिलाइजेशन हो जाता है। तो दोस्तों ये तो देखिए हम Downey Mildew कंट्रोल करके आपको जानकारी दिए हैं। अगर इसके अतिरिक्त भी आप कोई दवा इस्तेमाल करते हैं उसका अच्छा रिजल्ट मिलता है तो वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और फर्स्ट टाइम अगर आप दवा को देख रहे हैं तो एक बार इस्तेमाल करके देखिए, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मैं किसी कंपनी को प्रचार नहीं कर रहा हूँ, खुद यूज किया हूँ इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। चलो इसी तरह का वीडियो लेकर फिर से आपसे मिलते रहेंगे। तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।